Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम कोडेटा बुक का नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जो कि है sessile और pelagic tunicates में देखना है हमें कि इनकी लाइफ हिस्ट्री क्या क्या है और उसके कुछ ऑर्गेनिजम्स देखने हैं, जैसे कि हो गया ascidians हो गया, pyrosoma हो गया, Salpa हो गया, doliolum हो गया और oikopleura हो गया, ठीक है। तो फर्स्ट हम देखते हैं कि ट्यूनिकेट्स, तो ट्यूनिकेट्स होते क्या हैं, मतलब कि ट्यूनिकेट्स urochordates को बोला जाता है, जो कि क्या होता है कि उनके बॉडी के ऊपर क्या होता है, हमारे पास एक हार्ड कवरिंग होती है ट्यूनिका की, जिसके लिए उन्हें बोला जाता है ट्यूनिकेट्स, ठीक है। इनको सी स्क्वाट्स भी बोला जाता है और ये मैराइन एनिमल होते हैं। सी स्क्वाट्स मतलब कि होता है, सॉरी, सी स्क्वाट्स मीनिंग होता है कि वो जो उनकी सैक लाइक बॉडी होती है और वो सबस्ट्रेटम से क्या होते हैं, अटैच होते हैं। उनके पास वन और या फिर दो होल होते हैं, जिसकी वजह से वाटर इनटेक करते हैं और वाटर आउटसाइड भेजा जाता है और उसके थ्रू वो अपना फीडिंग देखते हैं, ठीक है। आगे हम देखते हैं कि belonging to subphylum Urochordata within the chordate, they exhibit a wide range of, इनकी मतलब हम लाइफ हिस्ट्री देखते हैं। तो अब आगे बोला गया है कि sessile और pelagic दो टाइप के ट्यूनिकेट्स होते हैं, जो कि sessile का मतलब होता है कि जो अटैच रहते हैं सबस्ट्रेटम से, ठीक है, और pelagic का मतलब होता है कि जो ड्रिफ्ट करते रहते हैं वाटर करंट के अंदर, मतलब कि फ्री स्विमिंग ऑर्गेनिजम्स को बोला जाता है pelagic pelagic tunicates, ठीक है। तो इसके अंदर हम देखते हैं आगे, लाइक इन्होंने बोला है कि pyrosome, Salpa, doliolum और oikopleura, इन सब के हमें क्या देखनी है, लाइफ हिस्ट्री देखनी है। ये है कि मैं आपको एक बार पढ़ के बता दूंगी, इसमें ये होता है, ये होता है डिफरेंस, लाइक थोड़ा बहुत बताने से आपको एक बार में समझ आ जाएगा। और जिनको नोट्स बनाने होंगे तो वो सीधा देख के बना सकता है, जो सेल्फ स्टडी करके अपना खुद पढ़ सकता है। तो हम आगे देखते हैं क्या होता है। तो ascidians क्या होते हैं, क्या टाइप ऑफ sessile tunicates होते हैं, लाइक वो मूवमेंट नहीं कर सकते, वो अटैच रहते हैं सबस्ट्रेटम से। कॉमनली फाउंड इन रॉक, जो कि किससे अटैच रहते हैं, मोस्टली रॉक से रहते हैं या फिर other surface in marine, marine environment में अदर सरफेस से क्या आते हैं, वो अटैच रहते हैं। They have a sac like, इनकी बॉडी कैसे होती है, सैक लाइक होती है, ठीक है। आगे बोला कि enclose in a tough outer covering, इनकी जो एक इनकी बॉडी के ऊपर टफ आउटर कवरिंग होती है, कठोर होती है, जो कि क्या होती है, जिनको बोला है टूनिक, ठीक है, called as a tunic. Ascidians draw in water, मतलब जो ascidians है उनके अंदर दो क्या होते हैं हमारे पास, साइफोन सिफोन्स होते हैं, ठीक है। वो क्या काम करते हैं, एक के थ्रू वन, जो वन सिफोन है उनके थ्रू क्या होता है कि वाटर करंट का इंटेक होता है, जिसके थ्रू मतलब क्या होता है, वो फूड पार्टिकल्स अंदर आते हैं बॉडी के अंदर और जो फिल्टरेट कर ले जाते हैं, ठीक है। और अदर के थ्रू क्या होता है कि वाटर को मतलब पास आउट करा जाता है, ठीक है। Some ascidian have a solitary life style, इनके मतलब कुछ अब बोला जाता है कि कुछ ascidian solitary life style करते हैं और कुछ क्या करते हैं, कॉलोनी में रहते हैं। सोलिटरी का मतलब होता है कि जो सिंगल इंडिविजुअल रहते हैं, ठीक है। और आगे बोला गया है कि दे रिप्रोड्यूस बहुत सेक्सुअली एसेक्सुअली, मतलब कि ये सेक्सुअली भी कर सकते हैं रिप्रोड्यूस और एसेक्सुअली भी कर सकते हैं। इनके अंदर लार्वल स्टेज होती है जो मेटामॉर्फोसिस के थ्रू अडल्ट में कन्वर्ट होती है, ठीक है। सो, अभी नेक्स्ट हम देखते हैं pyrosoma, ठीक है। पायरोसोम को क्या बोलते हैं, फायर साल्पास भी बोलते हैं। ये pelagic tunicates होते हैं, मतलब कि मूवमेंट करते रहते हैं और ये इनकी लार्ज कॉलोनी कॉलोनीज में रहते हैं और ये इनकी लार्ज कॉलोनी होती है जो कि किससे मिलकर बने होते हैं, इंडिविजुअल जूइड से मिलकर बने होते हैं, ठीक है। मतलब ये होता है कि इनके अंदर जो ब्लास्टोजूइड्स है वो आपस में क्या करते हैं, मतलब आपस में एक दूसरे के साथ अटैच होकर वो एक कॉलोनी फॉर्म करते हैं, ठीक है। These colonies can be, ये कॉलोनी क्या होती है, बायोलुमिनेसेंट होती है, मतलब कि लाइट इमिट करती है और इस लाइट इमिट की वजह से इनके अंदर स्टिमुलेशन होता है, ठीक है। पायरोसोम कॉलोनी ये फिल्टर फीडिंग होती है इनके अंदर, मतलब मैंने बताया था कि जो इंडिविजुअल्स है वो फिल्टर फीडिंग करते हैं और लाइक अपना जो फूड पार्टिकल्स वो इनटेक करते हैं। और ये कहते हैं drift in open ocean, open ocean के अंदर क्या होते हैं, ड्रिफ्ट मूवमेंट करते रहते हैं वाटर करंट के साथ साथ, ठीक है। आगे बोला है कि ये ना जो है रिप्रोड्यूस करते हैं ब्लास्टोजेनेसिस के थ्रू, ये क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं। वेयर न्यू, जिसमें ब्लास्टोजेनेसिस क्या होता है, जो न्यू जूइड्स है ना, बड, जो न्यू जूइड्स की बड है वो ऑफ हो जाती है कहाँ से, लाइक जो पुरानी वाली जो एग्जिस्टिंग कॉलोनी है उसके थ्रू क्या हो जाता है, जो नई जूइड्स की जो बड है वो ऑफ हो जाती है, लाइक उनसे कट हो जाती है और नया फॉर्मेशन करती है, ठीक है। और इनकी जो पायरोसोम्स की कॉलोनी है वो साइज़ में वेरी करती है, शेप में भी वेरी करती है, कुछ एक सिलेंड्रिकल हो सकती हैं, स्मॉल हो सकती हैं और क्या होती हैं, या फिर मैसिव चेन की तरह भी हो सकती है, ठीक है। आगे हम देखते हैं Salpa. Salpa क्या होता है, अनदर pelagic tunicates होते हैं। ये भी क्या करते हैं, pelagic क्या मूवमेंट करते हैं। तो हमने देखा कि अभी तक इनमें सभी में सिर्फ एक ही sessile ट्यूनिकेट था, वो था ascidian. तो अभी Salpa क्या है, pelagic tunicates है। इसमें इन, जिनकी एक unique Salpa mostly unique lifestyle की वजह से जाना जाता है, मतलब कि इसके अंदर दोनों सॉलिटरी और कॉलोनी दोनों फेस पाई जाएंगी, जो कि क्या होती है, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन में देखी जाती है। मतलब क्या होता है कि इनके अंदर जो फर्स्ट टाइम, जैसे अगर मान लो कि इनके अंदर Salpa के अंदर फर्स्ट हमने देखा कि सॉलिटरी फेज देखी गई है, आफ्टर that क्या होगा कि नेक्स्ट जनरेशन में इनके अंदर होगी कॉलोनिकल फेज होगी। तो मतलब जनरेशन आफ्टर जनरेशन अल्टरनेशन ये जनरेशन में क्या करते रहते हैं, अपना फेस चेंज करते रहते हैं, ठीक है। तो आगे बोला गया है कि जो सॉलिटरी Salpa है वो क्या है, बैरल शेप्ड के होते हैं और जो क्या करते हैं, मतलब अपनी बॉडी को कॉन्ट्रैक्ट करके क्या करते हैं, मूवमेंट कर मूवमेंट करते रहते हैं, उनको बोलते हैं जैकेट प्रोप्लूजन, ठीक है। आगे बोला गया है कि क्लोनिकल Salpa फॉर्म, जो कॉलोनिकल Salpa है वो क्या है, लॉन्ग चेन की तरफ फॉर्म होते हैं, ठीक है, जो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होते हैं और इनकी मूवमेंट टुगेदर, मतलब इनकी मूवमेंट आपस में एक साथ होती है। doliolum, ठीक है। अब ये भी क्या है, एक pelagic tunicates है, जो ये मोस्टली कहाँ पाया जाता है, ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल वाटर के अंदर पाया जाता है, ठीक है। और ये क्या होता है, ट्रांसपेरेंट होता है और ये जेलेटिनियस बॉडी होती है इसकी।
ठीक है। इसके इसके पास भी ascidians की तरह दो साइफोन होते हैं। इसके अंदर एक वन, एक जो एक साइफोन है उसके थ्रू वाटर इनटेक करा जाता है और अदर के थ्रू वाटर रिपेल करा जाता है, ठीक है, लाइक बाहर भेजा जाता है। और इनके अंदर ये फिल्टर फीडिंग्स है, ये भी फिल्टर फीडिंग के थ्रू अपना वाटर वो फूड कंज्यूम करते हैं, ठीक है। जैसे कि ये फूड में क्या क्या कंज्यूम करते हैं, प्लैंक्टन्स कंज्यूम कर लिया या फिर कोई छोटे मोटे स्मॉल ऑर्गेनिजम्स को इन्होंने कंज्यूम कर लिया। आगे बोले कि जो जो doliolum है वो रिप्रोड्यूस करते हैं सेक्सुअली बोथ और एसेक्सुअली दोनों की तरह से, ठीक है। जो इनकी रैपिड ग्रोथ में और इनके रिप्रोडक्शन में दोनों में हेल्पफुल होता है, ठीक है। अंडर फेवरेबल कंडीशन के थ्रू ये रिप्रोडक्शन लाइक सेक्सुअली भी कर सकते हैं। जो इनकी जो भी इनका इन्वायरमेंट इनको मांगेगा कि ये सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करे या सेक्सुअली, वो उसके थ्रू क्या करते हैं, अपना रिप्रोडक्शन करते हैं, ठीक है। और ये एक लाइक फूड वेब के अंदर देखा गया है कि ये जो doliolum है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल इंपॉर्टेंट अपना कंट्रीब्यूट कर। सो नेक्स्ट हमारे पास है oikopleura. ये क्या होता है, स्मॉल pelagic tunicates होते हैं और इन मेनली ये किसके लिए जाना जाता है कि इनके अंदर स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है जो कि इनको वाटर जो ओपन सी होती है उसके अंदर मूवमेंट कराने में हेल्पफुल होती है। और इनके अंदर नोटोकॉर्ड नर्व कॉर्ड होती है जो कि करेक्टरिस्टिक किसका है, chordata का है, ठीक है। इनके अंदर जो भी लाइक इनके अंदर जो फिल्टर्स एक स्ट्रक्चर स्पेशलाइज स्ट्रक्चर्स होती हैं जो क्या करती है, म्यूकस नेट प्रोवाइड करती है जिसके थ्रू मतलब फिल्टर फीडिंग हो करी जाती है और फूड पार्टिकल्स को कैप्चर करा जाता है। ये भी एसेक्सुअली सेक्सुअली दोनों क्या करेंगे, रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्शन करेंगे और ये मेराइन इकोसिस्टम में रहते हैं। और और बाकी ये बोला गया कि in conclusion the life history of sessile and pelagic tunicates. So आगे कंक्लूजन में बोला गया कि इनका जो यूनिक रिप्रोडक्टिव जो इनकी रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स और रिप्रोडक्टिव कैसे कर रिप्रोडक्शन कैसे करती हैं, फीडिंग बिहेवियर हो गया, इकोलॉजिकल रोल हो गया, ये सब कंट्रीब्यूट करते हैं कि इसमें रिच बायोडाइवर्सिटी ऑफ मैराइन हाँ इकोसिस्टम वर्ल्ड वाइड में हेल्पफुल होते हैं, ठीक है। और ये आपस में इन मतलब इनकी लाइफ हिस्ट्री को स्टडी करने से हमें ये पता चलता है कि इनके इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप के बारे में, इकोलॉजिकल रिलेशनशिप के बारे में, ये सब इनके बारे में हमें पता चलता है। Thank you.